हेलो बच्चों, आज मैं तुम लोगों को Inverse Trigonometric Function पढ़ाने जा रहा हूं, ठीक है बच्चों। एक बात बताओ, y बराबर x plus 1 का Inverse क्या होता है? x बराबर y plus 1 होता है। Y की जगह x लिख देते हैं, x जगह y लिख देते हैं। जो भी नया फंक्शन हमें मिलता है उसको हम Inverse फंक्शन बोलते हैं, ठीक है। और x बराबर y plus 1 है तो इसको y बराबर x minus 1 लिख सकते हो। तो ये जो आपको दिख रहा है फंक्शन, ये इसका Inverse फंक्शन होगा, ठीक है। इस तरह से ना लिख के y बराबर लिखते हैं, ये Inverse है। तो अभी मैं कोरिलेट करता हूँ inverse trigonometric function, sine inverse, cos inverse कैसे आते हैं। चलो, y बराबर x plus 2 का Inverse निकालना है तो क्या करोगे, x बराबर y plus 2 रखोगे, y बराबर x minus 2 is the inverse of this function, ठीक है। Y बराबर x plus 2 का Inverse y बराबर x minus 2। अच्छा चलो बताओ, y बराबर sin x का Inverse क्या होगा? x बराबर sin y या y बराबर sin Inverse x, ठीक है। ये दोनों एक दूसरे के Inverse फंक्शन होंगे, ठीक है। अच्छा देखो, इसको हम लोग fx से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको हम लोग f Inverse x से रिप्रेजेंट करते हैं। जो हमारा ओरिजिनल फंक्शन है उसको fx से रिप्रेजेंट करते हैं और जो हमारा ये जनरेटेड फंक्शन है, Inverse फंक्शन है, इसको f Inverse x से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अच्छा, और जहां तक रही ग्राफ की बात, अगर मैं y बराबर x plus 1 और y बराबर x minus 1 ये दोनों Inverse फंक्शन का ग्राफ खींचूं, देखो पहली बात x और y को आपस में इंटरचेंज कर लेते हैं और जो भी नया फंक्शन मिलता है उसे हम Inverse फंक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो देखो मैं अब इधर ग्राफ बनाने जा रहा हूं, तो अब देखो ग्राफ में आखिर क्या रिलेशन है ओरिजिनल फंक्शन और Inverse फंक्शन में। तो देखो जैसे मान लो ये x और y से सही है, y बराबर x plus 1 का Inverse क्या है, y बराबर x minus 1, तो y बराबर x plus 1 का ग्राफ ये बनेगा और ये 0, 1 से पास हो रहा था, ये -1, 0 से पास हो रहा था, ठीक है। y बराबर x plus 1 का ग्राफ ये बन गया। अच्छा, इसका Inverse क्या आ रहा था, y बराबर x minus 1, तो मैं उसका डायग्राम यहाँ बना दे रहा हूँ, y बराबर x minus 1 ये मैंने बना दिया। तो y बराबर x plus 1 ऊपर है और y बराबर x minus 1 ये नीचे है, ये दोनों एक दूसरे के Inverse हैं और उनका डायग्राम मैंने ऐसे बना दिया। बच्चों बता सकते हो ये वाला पॉइंट क्या होगा? x बराबर 1 रख दोगे तो y की वैल्यू 0 आ जाएगी और ये 0, -1। समझ में आई बात बच्चों? तो y बराबर x plus 1 का Inverse y बराबर x minus 1, ठीक है। अच्छा तुम ये एक बात ध्यान से देखो, ये दोनों ग्राफ एक दूसरे के मिरर इमेज नहीं लग रहे हैं with respect to the line y बराबर x। देखो ध्यान से, अगर मैं y बराबर x को बीच में बनाता हूँ, ठीक है, ये y बराबर x है, हाँ ये y बराबर x है, तो y बराबर x के रिस्पेक्ट में ये दोनों मिरर इमेज जैसा दिख रहे हैं ना। अगर यहाँ पे एक मिरर रख दो तो y बराबर x plus 1 का मिरर इमेज y बराबर x minus 1 बन जाएगा और y बराबर x minus 1 का मिरर इमेज y बराबर x plus 1 बन जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी Inverse फंक्शन होता है वो जो है ओरिजिनल फंक्शन का मिरर इमेज होता है with respect to the line y बराबर x। अच्छा देखो, y बराबर x plus 2 का डायग्राम ये है या ग्राफ ये है, y बराबर x plus 2 का ग्राफ ये है और y बराबर x minus 2 का ग्राफ ये वाला होगा, y बराबर x minus 2। ये दोनों भी एक दूसरे के Inverse हैं, ये और ये देखो एक दूसरे के Inverse है कि नहीं है, देखो ध्यान से, ये और ये दोनों भी y बराबर x line के रिस्पेक्ट में एक दूसरे के मिरर इमेज है कि नहीं है। तो ये दोनों भी एक दूसरे के Inverse हुए, क्यों? क्योंकि y बराबर x line के रिस्पेक्ट में दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज है। तो देखो होता क्या है ना, जब x और y को हम इंटरचेंज करते हैं तो डोमेन और रेंज आपस में पलट जाते हैं। जो पहले x के लिए काम हो रहा था वो अब y के लिए होगा, जो y के लिए काम हो रहा था वो अब x के लिए होगा। तो जो डोमेन और रेंज है ना वो आपस में इंटरचेंज हो जाते हैं Inverse फंक्शन में, ठीक है। अच्छा तो ये हो गया। अच्छा मैं अगर fx का डायग्राम बना के दे दूं तो क्या तुम लोग f inverse x diagram बना लोगे बच्चों? जैसे देखो अगर मैं तुम्हारे सामने fx का डायग्राम बना के दे देता हूं, ये y बराबर x है, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ठीक है। ये मान लीजिए fx है, आप बताओ अगर fx का डायग्राम ये है तो f inverse x का डायग्राम कैसा होगा? तो f inverse x का डायग्राम कैसा होगा, ये ऐसा चला जाएगा, ठीक है। तो y बराबर x तो बीच में हमने यहाँ पे बना दिया, y बराबर x ये है, तो f inverse x का जो डायग्राम होगा वो ये वाला हो जाएगा। समझ में आ रही बात? तो अगर fx का डायग्राम ये है तो f inverse x का ये होगा। समझ में आ रही बात? तो ये दोनों एक दूसरे के रिस्पेक्ट में मिरर इमेज हैं, ये एक दूसरे के मिरर इमेज है और with respect to the line y बराबर x, ठीक है। अच्छा चलो अब ये बताओ कि क्या fx और f inverse x एक दूसरे को काट भी सकते हैं क्या? सोचो कि अगर मैं मान लो fx, ये y बराबर x तो है ही है, अगर मान लो fx का डायग्राम ये हो जाए, ये fx का डायग्राम हो जाए, तो बताओ f inverse x का डायग्राम ये बनेगा कि नहीं? ये f inverse x का डायग्राम बन जाएगा और ये y बराबर x line है ही है बीच में। तो fx और f inverse x अगर दोनों एक दूसरे के जो Inverse दिख रहे हैं, ये दोनों अगर एक दूसरे को काटते हैं तो कहाँ पे काटेंगे? y बराबर x line पर ही काट सकते हैं, ठीक है। ये दोनों ग्राफ एक दूसरे को सिर्फ y बराबर x पर ही काटेंगे, ठीक है। मतलब जैसे मान लीजिए कोई आदमी मिरर के सामने खड़ा हुआ है तो उसका मिरर इमेज उसके पीछे बनता है। अगर ये मिरर को टच करेगा तो उसका जो इमेज है वो भी तो उसे टच करेगा। और जैसे यहाँ पे फंक्शन दिख रहा है, अगर ये ऐसे काट किधर जाता है तो f inverse x काट के ऐसे चला जाएगा, ठीक है। और ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है ये इस फॉर्म में होगा, अल्फा कॉमा अल्फा, ठीक है, बीटा कॉमा बीटा, इस फॉर्म में जो है ये जो है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होंगे। फिलहाल अभी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, बता दिया एफ एक्स और एफ Inverse एक्स अगर एक दूसरे को टच या कट करते हैं तो कहाँ पे टच या कट करेंगे, वो y बराबर x line पर ही टच या कट करते हैं, ठीक है। चलिए तो अब आते हैं हम लोग y बराबर साइन Inverse एक्स में। तो y बराबर साइन x का डायग्राम तो आपको पता ही है, y बराबर साइन x, मैं पूरा डेवलपमेंट लिख देता हूँ। तो y बराबर साइन x का जो डायग्राम है सबको पता है, ऐसा होता है 0 pi 2 pi 3 pi and so on, ठीक है। Y बराबर x line ये है, ठीक। अब ये है y बराबर साइन x। अब एक बात बताओ, y बराबर x बराबर साइन y graph कैसा बनेगा, ये ऐसा बनेगा कि नहीं? देखो ध्यान से, ये बन गया x बराबर साइन y, y बराबर साइन x का ग्राफ ये है, x बराबर साइन y का ग्राफ ये है, ठीक है। और साइन x का ग्राफ इधर भी जाता है तो इसका भी ग्राफ नीचे जाएगा, ठीक है। ये कर्व है, ये x बराबर साइन y या y बराबर साइन Inverse एक्स कर्व है, ध्यान रखना, कर्व कह रहा हूँ, फंक्शन नहीं कह रहा हूँ, ठीक है। ये 0 pi 2 pi 3 pi and so on, इस तरह से ग्राफ चला गया। ये माइनस पाई, क्योंकि ये माइनस पाई इधर है तो यहाँ पे माइनस पाई, ठीक है। तो y बराबर साइन x graph ये जा रहा था तो x बराबर साइन y ऊपर जाएगा। पहले y बराबर साइन x x axis के अलॉन्ग बन रहा था, मतलब बढ़ता चला जा रहा था x axis के अलॉन्ग। अब x बराबर साइन y ऐसे बढ़ेगा, ठीक है। पहले देखो x बराबर पाई रखने पर y 0 मिलता था, अभी क्या हो रहा है, अभी देखो यहाँ पर इस वाले में देखो x बराबर साइन y में y की वैल्यू पाई रखने पर x की वैल्यू 0 मिल जा रही है। फिलहाल अभी कर्व की बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो अब देखो हमने जो ये ग्राफ बनाया मिरर इमेज वाले रूल से, वो ये बन गया, ठीक है। ये बन गया डायग्राम y बराबर साइन Inverse एक्स कर्व। ये फंक्शन नहीं है, क्यों नहीं है फंक्शन आप बता सकते हो बच्चों? 0 पाई 2 पाई 3 पाई, ये फंक्शन क्यों नहीं है, कोई बताएगा? फंक्शन इसलिए नहीं है क्योंकि इसको वर्टिकल लाइन कई बार कट कर रही है, इनफाइनाइट बार कट कर देगी, तो ये फंक्शन तो है नहीं, ये फंक्शन नहीं। y बराबर साइन Inverse एक्स जो तुम देख रहे हो ये फंक्शन वंक्शन नहीं है, ये कर्व है, ठीक है। जो भी डायग्राम बनाते हो वो कर्व होता है, फंक्शन हो चाहे ना हो। फंक्शन तो तभी होता है जब वर्टिकल लाइन इसको एक बार काटे, ठीक है। अच्छा फिलहाल तो ये फंक्शन नहीं है। तो जैसे मान लीजिए सर्कल है, सर्कल देख रहे हो ना, सर्कल, ठीक है। पूरा सर्कल एक फंक्शन नहीं है, पर आधा सर्कल तो फंक्शन है ना, आधा सर्कल जो है वो फंक्शन है। अगर मैं सर्कल की इक्वेशन लिख दूं और बता दूं, लिख दूं उसके बगल में y greater or equal to 0 ही लेना है, तो मतलब सिर्फ इतना ही पार्ट लेना है सर्कल का, और इतना सा जो पार्ट होगा सर्कल का वो फंक्शन बन जाएगा, क्योंकि मैं नीचे नहीं ले रहा हूं ना, ठीक है। सिर्फ इतना पार्ट अगर सर्कल का ले रहा हूं तो फंक्शन है। अगर सर्कल को आधा काट के फेंक दिया जाए और आधा बच जाए तो वो फंक्शन में कंसीडर कर लिया जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर ये फंक्शन तो है नहीं। अब इसमें मैक्सिमम लेंथ का एक फंक्शन काट के बाहर निकालना है। तो बच्चों एक बात बताओ, अगर मैं ये वाला पार्ट ले लेता हूँ, ये वाला पोर्शन ले लेता हूँ, ये फंक्शन तो होगा नहीं। अगर मैं यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट ले लेता हूँ तो बताओ ये फंक्शन है या नहीं?
मैं सिर्फ इतना पार्ट ले ले रहा हूँ तो ये फंक्शन होगा, या मैं यहाँ से लेके यहाँ तक ले लेता हूँ। देखो मुझे काट छाट तो करना पड़ेगा, और इसी तरीके से मैं इसके आगे यहाँ से, अब तुम ये बताओ, देखो साइन Inverse एक्स जो फंक्शन का ग्राफ हो, या तो ये मान लें, या तो ये मान लें, या तो ये मान लें। कोई बच्चा कहेगा नहीं सर आप ऐसे ले लीजिए, तो अरे ऐसे कैसे ले लें, वर्टिकल लाइन दो जगह काट दी फंक्शन ही रह जाएगा, और ये तो Inverse ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में हमें पढ़ना है, तो हम ये वाला पोर्शन नहीं ले सकते, ये वाला पोर्शन नहीं ले सकते, ये वाला पोर्शन ले सकते हैं, हम इतना भी ले सकते हैं, पर मैक्सिमम लेंथ का लेना है तो हम इतना लेंथ तो ले ही सकते हैं। इसके आगे जाओगे तो फंक्शन नहीं रहेगा, इसके आगे जाओगे तो फंक्शन नहीं रहेगा, फिलहाल इतना तो फंक्शन है ही है, तो ये फंक्शन हो गया। अच्छा, हम अगर इतना पार्ट काट के अलग कर ले और बाकी सारा हटा दें तो ये भी फंक्शन है, ये अपने में फंक्शन है, ये अपने में फंक्शन है। तो इसमें काट छाट करके सिर्फ इतना पार्ट लिया गया फंक्शन के लिए, ए इतना पार्ट बस, और इससे ज़्यादा नहीं, सिर्फ इतना पार्ट लिया गया। और ये पार्ट ये बन गया पाई बाई 2। देखो यहाँ पे ये कितना होगा, ये पाई है तो ये पाई बाई 2 होगा, यहाँ पर क्या होगा माइनस पाई बाई 2, ये 0 होगा, और यहाँ पर x की मैक्सिमम वैल्यू +1 होगी और x की मिनिमम वैल्यू -1 होगी। समझ में आ गई बात? तो ये जो है यहाँ पर x की वैल्यू 1 है, यहाँ पे x की वैल्यू -1 है। देखो यहाँ पर y की वैल्यू मैक्सिमम 1 थी, y की मिनिमम वैल्यू -1 थी। अब देखो यहाँ पर x की वैल्यू 1 हो जाएगी, पहले y की वैल्यू 1 थी, अभी x की वैल्यू 1 है, तो यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, डिस्टेंस है, ये 1 है, ठीक है। तो ये बन गया y बराबर साइन Inverse x function का ग्राफ, ठीक है। तो अब y बराबर साइन Inverse x function मान लिया गया कि सिर्फ इतना ही पोर्शन होगा, ठीक है। मैं इधर फिर से बना दे रहा हूं। तो y बराबर साइन Inverse x जो फंक्शन का ग्राफ माना गया है वो सिर्फ इतना माना गया, और सारे क्वेश्चन इसी से हमें सॉल्व करने होंगे, ठीक है। जितने भी हम लोग क्वेश्चन मिलेंगे हम लोग को इतने ही पोर्शन से सॉल्व करना है। ये माइनस पाई बाई 2, ये प्लस पाई बाई 2, ये 0 और ये +1 और ये बच्चों -1 हुआ। तो ऐसे डेवलप हुआ हमारा प्यारा सा फंक्शन जिसका नाम है y बराबर साइन Inverse x। देखो कितना सुंदर खूबसूरत फंक्शन है, y बराबर साइन Inverse x, ठीक है। तो ये फंक्शन जो बन गया, अब इसमें कौन कौन से किस किस तरह से क्वेश्चन बनते हैं, प्रिंसिपल वैल्यू क्या होती है, ये सब चीज़ें हम लोग को अब स्टडी करना है। देखो इसमें जो x की वैल्यू है कहाँ से कहाँ तक जा रही है बच्चों, -1 से +1 जा रही है ना x की वैल्यू, -1 से +1, तो यही इसका डोमेन हो गया -1 से 1। साइन Inverse x के अंदर जो क्वांटिटी जाएगी वो -1 से 1 के बीच में ही होना चाहिए, इसके बाहर नहीं होना चाहिए। साइन Inverse एक्स का डोमेन होगा -1 से 1। रेंज कितना है, y की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जा रही है, y की सबसे कम वैल्यू बताओ कितनी है, y की सबसे कम वैल्यू जल्दी से बोलो।
Y की सबसे कम वैल्यू है -π/2, ये y की सबसे कम वैल्यू है, है ना। Y की सबसे कम वैल्यू कितनी है? सबसे कम, सबसे कम और सबसे ज़्यादा π/2। तो y की -π/2 से +π/2 के बीच में वैल्यू वेरी कर रही है, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो y की वैल्यू -π/2 से +π/2, इसका मतलब range belong to -π/2 से +π/2 हो जाएगा, ये इसका रेंज हो गया। तो डोमेन हो गया -1 से +1 और रेंज हो गया -π/2 से +π/2, ठीक है। इतना तो समझ में आई गई बात, अच्छी बात है। अच्छा, अब जैसे किसी ने कहा कि भाई fx बराबर साइन Inverse 5x का डोमेन निकालो, तो हमने क्या किया, हमने कहा साइन Inverse तुम्हारे अंदर कौन है, साइन Inverse ने कहा 5x है, तो 5x की वैल्यू मैक्सिमम 1 और मिनिमम -1 होनी चाहिए। साइन Inverse के अंदर जो कुछ भी जाएगा वो -1 और +1 के बीच में ही रहना चाहिए। तो साइन Inverse के अंदर जो भी क्वांटिटी है वो -1 से 1 के बीच में होनी चाहिए, तभी वो डिफाइंड होगा, क्योंकि यहां पर हमने देख लिया है कि साइन Inverse के अंदर -1 से 1 के बीच में कोई क्वांटिटी होनी चाहिए, 1 से बड़ा नहीं रख सकते अंदर। तो अगर यहाँ पे 5x लिखा है तो -1 से 1 के बीच में होना चाहिए, ठीक है। साइन Inverse के अंदर कुछ भी है तो वो कुछ भी जो है सिर्फ -1 से +1 के बीच में वैरी करनी चाहिए। अब x की वैल्यू निकालेंगे तो कितना आएगा, -1/5 से 1/5, तो ये इसका डोमेन हो गया -1/5 से 1/5। कहने का मतलब आप x की वैल्यू को 1/5 मैक्सिमम रख सकते हो। अगर x बराबर 1/5 रखोगे तो ये ओवरऑल 1 बन जाएगा और साइन Inverse के अंदर 1 से अधिक आप सोच ही नहीं सकते। और किसी ने कह दिया कि अरे साइन Inverse 2 की वैल्यू बताओ, अरे पागल हो गए, इसको अगर थीटा मानोगे तो ये गलत है। अगर इसको थीटा मानोगे तो क्या आएगा, 2 बराबर साइन थीटा आ जाएगा। अरे यार 2 बराबर साइन थीटा, अरे क्या पॉसिबल है क्या, 2 बराबर साइन थीटा हो ही नहीं सकता, गलत बात है। तो साइन Inverse के अंदर कुछ भी क्वांटिटी हो जाए वो -1 से 1 के बीच में होनी चाहिए भैया, उसके ऊपर नहीं जानी चाहिए, ठीक है। हाँ, तो फिलहाल इसका जो डोमेन है ये हो गया। अब किसी ने कहा कि चलो इसका डोमेन बताओ, fx बराबर sine inverse x plus 5/2, इसका डोमेन बताओ। तो ठीक है, इसका डोमेन भी बता लेंगे। x plus 5/2 की वैल्यू कुछ भी हो जाए -1 से 1 के बीच में होनी चाहिए। यहाँ से कितना आएगा, x plus 5 की वैल्यू 2 और -2, या x की वैल्यू -7 और इधर -3, ठीक है। और इसका डोमेन आ गया -7 से -3, ये है इसका डोमेन। समझ में आ रही बात बच्चों? तो इस तरीके से हम लोग डोमेन, तो साइन Inverse के अंदर जो भी क्वांटिटी रखी हुई हो, जो भी रखा गया हो, उस रखी गई चीज़ की वैल्यू -1 से +1 के बीच में ही होनी चाहिए, तभी वो डिफाइंड होगा। जब साइन Inverse x, x के लिए -1 या +1 पे डिफाइंड है, मतलब उसके बीच में डिफाइंड है, तो कुछ भी रखा जाएगा तो उस कुछ भी की वैल्यू -1 से 1 के बीच में होनी चाहिए। अच्छा, अब जैसे मान लो साइन Inverse f x बराबर मान लीजिए लिखा हुआ है साइन Inverse एक्स स्क्वायर, इसका डोमेन निकालना है, तो इसका डोमेन कैसे निकालोगे? देखो, अब इसका डोमेन निकालने के लिए क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर की वैल्यू -1 से 1 जाएगी, एक्स स्क्वायर की वैल्यू -1 से 1, अच्छी बात है। अब हमें पता है कि एक्स स्क्वायर की वैल्यू -1 से 1 जाएगी, तो अब x की रियल वैल्यू आपको बतानी है, तो हमें तो पता ही है यार कि एक्स स्क्वायर ये less than or equal to 1 he solve कर लो, सफिशियंट है।
अरे हमें पता है एक्स स्क्वायर 0 से बड़ा होता है तो -1 से तो बड़ा होगा ही ना। हमें इधर का टेंशन लेना है। अगर एक्स स्क्वायर की वैल्यू को 1 से कम कर दिया जाए तो ऑटोमेटिक -1 से तो बड़ा है ही है, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू -1 से 1 होनी चाहिए, तो मतलब एक्स स्क्वायर की वैल्यू 0 से 1 होनी चाहिए। और हमें पता है एक्स स्क्वायर की वैल्यू जब 0 से बड़ी तो अपने आप होती है, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू सिर्फ ये सॉल्व कर लें, हम सिर्फ इसको सॉल्व कर लें, ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, जैसे किसी ने कहा एक्स स्क्वायर की वैल्यू 100 से कम होनी चाहिए, तो कोई बता देगा भाई एक्स की वैल्यू -10 से 10 होनी चाहिए, कौन सी बड़ी बात है। और कह दिया, कोई कह रहा नहीं यार -1000 ज़्यादा होना चाहिए, अरे कोई फर्क नहीं पड़ता, यही आंसर है। इधर वाले का कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, सिर्फ आपको ये ध्यान देना है अगर वो पॉजिटिव से उस 100 से छोटा है तो माइनस से निगेटिव से तो बड़ा होता ही है एक्स स्क्वायर, उसके लिए क्या मतलब है। तो अब यहाँ पे कह रहा -1 से 1 होना चाहिए, अरे एक्स स्क्वायर वैल्यू 1 से कम कर तो बात खत्म, 1 से कम होगा तो कहाँ तक जाएगा, 0 तक ही जाएगा, उससे थोड़ा ना कम हो जाएगा। अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, -1 से 1। यहाँ पे एक्स स्क्वायर की वैल्यू 1 से कम होने का मतलब क्या है, 1 और -1 के बीच में होगा, डोमेन हो गया इसका -1 टू 1 और ये क्लोज ब्रैकेट साइन, ठीक है। अच्छा, अब कोई कह दे कि नहीं एफ एक्स बराबर sine inverse x square by 100, इसका डोमेन निकालो, ठीक है, हम लोग यही करने वाले हैं। एक्स स्क्वायर बाई 100 की वैल्यू -1 से 1, एक्स स्क्वायर की वैल्यू -100 से हमें पता है 100 तक जाना चाहिए, ठीक है, हमें पता है एक्स स्क्वायर की वैल्यू -100 से 100 जानी चाहिए, और एक्स स्क्वायर की वैल्यू 100 से कम कर दो, अरे निगेटिव से बड़ा तो होता ही है, तुम उधर का टेंशन ले लो, इधर का ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। तो ये -10 से +10 आ जाएगा और ये इसका आंसर है। -10 से 10 इसका डोमेन हुआ, डोमेन बिलोंग टू क्या लिख देंगे, -10 से +10, काम खत्म, ये है इसका डोमेन, ठीक है। तो ये तो रही बात डोमेन की, जब आपसे डोमेन पूछा जाएगा तो आप डोमेन बता दीजिएगा, ठीक है। और इस स्थिति में इसके रेंज की बात कोई कर ले तो रेंज तो बहुत आसान है, रेंज तो -π/2 से +π/2 के बीच में होगा। अगर मान लीजिए स्क्वायर बाई 100 की वैल्यू निकालनी तो इसकी मिनिमम वैल्यू 0 होगी, मैक्सिमम वैल्यू 1 होगी, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो है 0 से लेकर के खाली π/2 तक का रेंज हो जाएगा, तो वो डिपेंड करेगा, ठीक है। अभी मैं सिर्फ डोमेन बता रहा हूँ तुम लोगों को, ठीक है। तो ये हो गया <coughs> इसका डोमेन, ठीक है। और जैसे मैंने आप लोगों को रेंज बताया था इसके पहले, जो रेंज की जो क्लासेस चली थी उस रेंज से आप फ़ायदा ले सकते हो और आप उसका रेंज निकाल सकते हो। अभी मैं आपको डोमेन बता रहा हूँ, ठीक है। रेंज के लिए मैंने काफ़ी लेक्चर ले रखे हैं इसके पहले, ठीक है, डोमेन और रेंज के काफ़ी ले रखे हैं, उनका फ़ायदा आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया इसका डोमेन कैसे निकलता है, ठीक है। अच्छा, अब आता है इसमें प्रिंसिपल वैल्यू। प्रिंसिपल वैल्यू क्या होती है, अब इसको समझने की कोशिश करेंगे। देखो, जो सबसे सिंपल वैल्यू होती है एंगल की, तो उसे प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं। प्रिंसिपल वैल्यू क्या होती है? सबसे सिंपल वैल्यू, ओरिजिन के पास सबसे सिंपल वैल्यू को प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं, ठीक है। जैसे साइन एक्स बराबर समथिंग दिया हुआ है, साइन एक्स बराबर मान लीजिए 1/2 है, तो एक्स की वैल्यू -π/2 के बीच में कुछ ना कुछ तो आई जाएगी। अरे साइन ग्राफ ऐसा होता है, साइन ऐसा ग्राफ होता है, तो यहाँ पे ये -पाई/2 है और ये प्लस पाई/2 है। तो साइन एक्स की जितनी भी वैल्यूज़ होती हैं वो सब इसमें आराम से आ जाती हैं। किसी ने कहा साइन एक्स बाय 1/2, तो साइन एक्स के लिए 1/2 यहाँ पर होगा, ये पाई/6 होगा, तो साइन एक्स बाय पाई/2 तो एक्स बाय पाई/6 बोल देते हैं हम लोग। तो साइन एक्स की वैल्यू किसी ने कहा -1/2, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, ये -1/2, ठीक है। तो एक्स बराबर कितना माइनस एक्स बराबर -पाई/6 आ जाएगा। देखो तो जो सबसे सिंपल वैल्यू होती है उसे हम प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं एंगल की, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी है और साइन में, साइन फंक्शन में जो है प्रिंसिपल वैल्यू जो होती है एंगल की वो -पाई/2 से प्लस पाई/2 होती है। कॉस में क्या होती है, देखो कॉस का ग्राफ ऐसा होता है, देखो ध्यान से, ऐसा होता है ना, कॉस का ग्राफ ऐसा होता है, 0 पाई/2, ये पाई और ये 3 pi/2 and so on, ऐसे करके है ना। तो अब ये देखो साइन कॉस की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू ए इसमें और यहाँ तक मिल जा रही है ना, कॉस की सारी पॉसिबल वैल्यूज इसमें एग्जिस्ट करती है, ए यहाँ से लेके यहाँ तक। तो ये वाली जो वैल्यू है ना, ये वाली वैल्यू जो देख रहे हो, ये है ना, ये वाली जो वैल्यू देख रहे हो, ये इसकी प्रिंसिपल वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। मतलब एंगल की जो प्रिंसिपल वैल्यू होती है कॉस में वो 0 से पाई के बीच में होती है। मतलब 0 से पाई वाला जो आंसर आता है कॉस में वो प्रिंसिपल वैल्यू होती है। किसी ने कहा कॉस एक्स बराबर 1 तो एक्स बराबर 0, किसी ने कहा कॉस एक्स बराबर 0 तो एक्स बराबर पाई/2, कॉस एक्स बराबर -1 तो एक्स बराबर पाई, और कोई कहेगा कॉस एक्स बराबर -2 तो पॉसिबल ही नहीं है। जो अगर पॉसिबल है कॉस एक्स की वैल्यू तो इसके बीच में कहीं ना कहीं आ जाएगा। और चाहे मैं इसमें ऐसा भी कर सकता था, माइनस पाई से 0 भी कर सकता था, ये भी प्रिंसिपल लिया सकता था, पर इसमें और इसमें अगर प्रीफर करना है भाई माइनस पाई से 0 भी इसका प्रिंसिपल वैल्यू ले सकते थे और 0 से पाई भी ले सकते हैं। तो पर 0 से पाई वाला ज़्यादा सिंपल है क्योंकि वो पॉजिटिव है, 0 से पाई जो है पॉजिटिव नंबर होता है, ठीक है, पॉजिटिव रियल नंबर, तो इसीलिए 0 से पाई मान लिया गया है, ठीक है। ऐसे tan x का जो ग्राफ बनता है वो इस टाइप से बनता है ना, इसकी सारी वैल्यूज़, सारी कंप्लीट वैल्यूज़ -पाई/2 से पाई/2 के बीच में ही ये जो है एग्जिस्ट कर जाती है। कोई भी तुम tan x की वैल्यू बताओ, -पाई/2 से प्लस पाई/2 के बीच में कोई ना कोई आंसर आ जाएगा। तो जिसके बीच में कंफर्म आंसर आता है वो उस इंटरवल को प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं, ठीक है। और ये सबसे सिंपल होना चाहिए, ज़रा सा भी कॉम्प्लेक्स ना हो या कम से कम जो है वो टेक्निकल चीज़ हो उसके अंदर, एकदम सिंपल हो, तो ऐसे एंगल की वैल्यूज़ को हम लोग प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं, ठीक है, सबसे सिंपल वैल्यू। जैसे किसी ने कहा कि साइन Inverse 1/2 की प्रिंसिपल वैल्यू बताओ, तो ये क्वेश्चन है, साइन Inverse 1/2 की प्रिंसिपल वैल्यू बताओ। तो let suppose that Sine inverse 1/2 is equal to theta, तो sine theta is equal to कितना जाएगा 1/2। अब थीटा की वैल्यू ऐसी बताओ जो -π/2 से +π/2 के बीच में हो, क्योंकि साइन में प्रिंसिपल वैल्यू -π/2 से +π/2 के बीच में होती है, और पाई वाला आंसर प्रिंसिपल वैल्यू में होता है, ध्यान रखना, जिसमें पाई लगा हो, पाई वाला जो आंसर होता है वो प्रिंसिपल में रहेगा, ये ध्यान रखना। जो जब भी प्रिंसिपल वैल्यू कोई कहेगा तो पाई में आंसर रहेगा, ठीक है, पाई वाले आंसर में रहेगा, ठीक है, पाई के फॉर्म में रहेगा। तो साइन थीटा इक्वल थीटा बराबर π/6 है, ये इसकी प्रिंसिपल वैल्यू है। कोई कहेगा नहीं सर थीटा बराबर तो पाई माइनस π/6 भी हो सकता है, थीटा बराबर सर 2 पाई प्लस π/6 भी हो सकता है। अरे ये हो सकता है, पर ये प्रिंसिपल नहीं है। जो सबसे बेसिक वैल्यू होती है ना, जो सबसे सिंपल वैल्यू होती है, ओरिजिन के जो सबसे नज़दीक होता है, सबसे आसान वैल्यू होती है, उसी को हम प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं। तो यहाँ पे theta equal to π/6 principal value, तो इसकी वैल्यू साइन Inverse 1/2 की वैल्यू जो है प्रिंसिपल वैल्यू π/6 के बराबर है, ठीक है। अच्छा चलो, अब जैसे किसी ने कहा sine inverse minus -√3/2, इसकी प्रिंसिपल वैल्यू क्या होगी? चलो अब इसकी प्रिंसिपल वैल्यू क्या होगी? अब तो हम इसमें क्या करेंगे, साइन Inverse -√3/2 को हम थीटा मान लेंगे, तो sine theta is equal to -√3/2। अब थीटा बराबर क्या ले लिया जाए, बताओ जल्दी सोचो क्या कर सकते हैं। थीटा बराबर पाई, बोलो पाई माइनस π/3 ले सकते हैं, बोलो कि पाई प्लस π/3 क्या ले सकते हैं। Sine theta is equal to कहा जा रहा है माइनस √3/2। तो यहाँ पर एक चीज़ और कर सकते हैं, यहाँ पर हम लोग सीधा सीधा इसकी निगेटिव वाली वैल्यू ले लें, साइन थीटा is equal, तो थीटा बराबर माइनस π/3 ले लेंगे, theta is equal to minus π/3 ले लेंगे, यही इसकी प्रिंसिपल वैल्यू हो गई। क्यों? क्योंकि ये माइनस π/2 से प्लस π/2 को प्लस π/2 के बीच में लाई कर रही है, इसलिए ये इसकी प्रिंसिपल वैल्यू हो गई, ठीक है। अच्छा चलो, इसी तरह से जो है अगर मान लीजिए कॉस में पूछ लिया जाए कोई क्वेश्चन, हाँ जैसे कॉस Inverse, अच्छा कॉस का भी तो ग्राफ मैंने बताया नहीं, मैं पहले तुम लोगों को कॉस Inverse का ग्राफ बता देता हूँ, ठीक है। जैसे देखिए कॉस का ग्राफ देखो, मैं हल्का सा रफ में बना दे रहा हूँ। देखो कॉस का ग्राफ ऐसा होता है ना, कॉस एक्स का, तो कॉस Inverse का कैसा होगा बच्चों, कॉस Inverse का ऐसा होगा, देखो ध्यान से, ये ऐसा, ये y बराबर कॉस एक्स का ग्राफ है, ये y बराबर कॉस Inverse x curve का ग्राफ है, ये फंक्शन तो है नहीं। अब इसे मैक्सिमम लेंथ का एक ग्राफ कट करके निकाल लो बाहर, मैक्सिमम लेंथ ध्यान रखना, मैक्सिमम लेंथ जो पूरी मैक्सिमम चीज़ों को कवर कर ले। तो अब ये बताओ मैक्सिमम लेंथ का जो ग्राफ है वो इतने यही काटेंगे मेरे ख्याल से, ये नीचे वाला काटने कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि नीचे वाला ले या ऊपर वाला ले तो दोनों में से ऊपर वाले ले लो, तुम चाहे यहाँ से यहाँ तक भी ले सकते थे, ये वाला भी पार्ट ले सकते थे। तो इस वाले पार्ट को प्रीफर किया गया, ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ना, यही प्रिंसिपल में लिया, ये जो है कॉस Inverse एक्स का ग्राफ लिया गया। तो जब भी मैं कोई तुमसे y बराबर कॉस Inverse एक्स ग्राफ के लिए बात करे तो आप लोग सिंपली इतना सा पार्ट आप बना दीजिएगा, यही बनाया गया है y बराबर कॉस Inverse एक्स का ग्राफ, ठीक है, 0, पाई, ठीक है। इसमें डोमेन की वैल्यू क्या है बच्चों? डोमेन तो x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रही है, इसमें x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रही है, -1 से 1 तक x की वैल्यू वेरी कर रही है, तो इसका डोमेन कितना हुआ, -1 से 1। अच्छा, y की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रही है, 0 से लेकर के पाई। यहाँ पे y की वैल्यू मिनिमम कितनी है, 0, यहाँ पर कितना है y की वैल्यू 0, और मैक्सिमम कितना है पाई। तो 0 से पाई के बीच में, तो रेंज बिलोंग टू कितना हो गया बच्चों, 0 से पाई ऐसे। तो ये इसका डोमेन हो गया, ये इसका रेंज हो गया नीचे वाला। तो ये तो डोमेन और रेंज की बात हो गई। अच्छा एक बात बताओ, इसमें अगर कहा जाए कि find the domain of the function f x बराबर cos inverse 5x plus 1/3, कहा जाए इसका रेंज, इसका जो है डोमेन निकालो, तो 5x plus 1/3 की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जाएगी, -1 से +1, वही जैसे साइन में किया था सेम टू सेम। तो ठीक है, -3 से +3 कोई दिक्कत नहीं है यार, 5x की वैल्यू -4 से लेकर के 2 और x की वैल्यू -4/5 से लेकर के 2/5, यही इसका डोमेन हो गया। डोमेन बिलोंग टू -4/5 से 2/5, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये तो हो गया, ये तो रेंज आ गया, कोई दिक्कत, सॉरी ये तो डोमेन आ गया। तो अगर x की वैल्यू -1 से 1 के बीच में है तो यही वैल्यू तो यहाँ पे हो सकती है, तुम कुछ भी रख दोगे उसकी वैल्यू -1 से 1 के बीच में होनी चाहिए। अगर यहाँ पे मैंने उतना बड़ा नंबर रख दिया है तो उतना बड़ा नंबर -1 से 1 के बीच में होगा। तो ये कॉपी कर लेते हैं, डोमेन मिल जाता है। अच्छा, अब प्रिंसिपल वैल्यू, इसकी प्रिंसिपल वैल्यू कहाँ से कहाँ तक के बीच में आएगी आप बता सकते हो? इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ये फिलहाल Inverse में ये जो वाली ये है ना, यही इसकी प्रिंसिपल वैल्यू है। जो पाई वाले आंसर होते हैं ना वो प्रिंसिपल में माने जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पाई वाला आंसर रेंज में है ना, तो 0 से पाई, तो इसकी जो प्रिंसिपल वैल्यू है 0 से पाई के बीच में है। अब जैसे किसी ने कहा कॉस Inverse 1/2 की प्रिंसिपल वैल्यू बताओ, ठीक है, मान लीजिए किसी ने कहा इसकी प्रिंसिपल वैल्यू बताओ, तो क्या करोगे? अरे भाई कॉस Inverse 1/2 को थीटा मान लो, ठीक है, तो 1/2 बराबर कॉस थीटा, मतलब कॉस थीटा बराबर 1/2। अब कॉस थीटा 1/2 है तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, π/3 आएगी, हो गई प्रिंसिपल वैल्यू, सबसे सिंपल वैल्यू, ठीक है। तो जो आंसर 0 से पाई कॉस में, जो भी आंसर 0 से पाई में आएगा उसे हम प्रिंसिपल वैल्यू कहेंगे, ठीक है। और जब भी प्रिंसिपल वैल्यू कहा जाए उसको थीटा मान लीजिए, क्योंकि वास्तव में ये पूरा का पूरा एक एंगल के बराबर ही है, तो इसको थीटा मान लेंगे। Cos theta is equal to 1/2, theta की वैल्यू निकाल लीजिए, और ये आंसर सिर्फ और सिर्फ 0 से पाई के बीच में होना चाहिए कॉस की अगर बात हो रही है तो, और यही इसकी प्रिंसिपल वैल्यू बन जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कॉस Inverse 1/2 बराबर π/3 principal value, ठीक है, जो भी प्रिंसिपल वैल्यू है। अच्छा चलो ठीक है, तो ये हो गया प्रिंसिपल वैल्यू। अच्छा अब इसके बाद जैसे मान लीजिए अब देखो अभी मैंने जो तुम लोगों को बताया अभी छोटी सी बात, देखो साइन Inverse की जो वैल्यू होती है इसका रेंज क्या अभी आपने पढ़ा, रेंज मैंने कहा ना -π/2 से +π/2 के बीच में होता है, यही ना कहा। Y बराबर साइन Inverse एक्स का जो रेंज होता है वो क्या होता है, -π/2 से +π/2। वास्तव में ये जो लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है साइन Inverse एक्स की वैल्यू π/2 और -π/2 के बीच में लाई करनी चाहिए। भाई y बराबर साइन Inverse एक्स है, उसका रेंज है -π/2 से +π/2, मतलब उसका y -π/2 से +π/2 जा रहा है, तो मतलब उसकी खुद की वैल्यू -π/2 से +π/2 के बीच में जा रही है। तो एक बात बताऊं, यहाँ पे चाहे जो दुनिया का कोई नंबर रख दो जो पॉसिबल हो, ठीक है, इसकी वैल्यू -π/2 और +π/2 के बीच में ही रहेगी। ये जरा आप लोग ध्यान रखिए, इसको याद कर लीजिए। साइन Inverse एक्स की वैल्यू -π/2 और +π/2 के बीच में लाई करेगी, ठीक है, ये याद रहेगा बच्चों। चलिए तो अब इसके बाद इसमें एक मैं क्वेश्चन देता हूं तुम लोगों को। जैसे देखो तुमसे कहा जाए साइन Inverse, मैंने आपसे यही कहा ना कि इसके अंदर कुछ भी रख दिया जाए इसकी वैल्यू किसी भी हाल में π/2 और -π/2 के ऊपर नहीं जा सकती। साइन Inverse की वैल्यू जो होती है कुछ भी रख दिया जाए ये -π/2 और +π/2 के बीच में होगा, इसके ऊपर नहीं जा सकता। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। कुछ भी रख दूं मतलब कुछ भी, ये ध्यान रहे, इसके बीच में कुछ भी रख दूंगा ना बेटा, इसकी वैल्यू इससे इसके बीच में रहनी चाहिए, ऊपर नहीं जानी चाहिए, ठीक है। अच्छा अब मैं, और जो भी आंसर इसके बीच में आता है वही प्रिंसिपल वैल्यू, मतलब जो इसमें -π/2 और +π/2 के बीच में आता है साइन में, ठीक है। साइन Inverse है तो -π/2 से प्लस पाई, और यही कॉस Inverse तो 0 से पाई लिखा होता है उसके बीच में ही आना है आंसर। फिलहाल साइन Inverse का कुछ भी हो -π/2 से प्लस पाई। अब यहाँ पे किसी ने कह दिया साइन 7 पाई बाई, मान लीजिए 7 पाई बाई 3, तो अब आप ऐसा मत कर लेने लगना, नहीं सर ये दोनों कट जाएगा और 7 पाई बाई 3 आ जाएगा। अरे 7 पाई बाई 3 कैसे आ जाएगा यार, 7 पाई बाई 3 इन दोनों के बीच में थोड़ी ना है, तो ये थोड़ी ना आंसर है इसका, ठीक है। आप कुछ भी कर लो, इसकी वैल्यू जो भी आएगी वो -π/2 और +π/2 के बीच में होगी। अब किसी ने कहा अरे इसको यहाँ पे साइन के अंदर अगर 100 पाई लिख दिया जाए, 100 पाई, तो क्या ये दोनों कट के 100 पाई आ जाएगा? पागल हो गए। 100 पाई -π/2 और π/2 के बीच में नहीं है, ध्यान रखना। तो हम लोग क्या करते हैं ऐसे क्वेश्चन में, और यही क्वेश्चन फंसाए जाएंगे, sine inverse sine, cos inverse cos, sec inverse sec, और यहाँ पे बड़ा नंबर रख दिया जाएगा या कुछ ऐसा। तो देखो जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो इसको पकड़ के ले आना है अपने प्रिंसिपल वैल्यू में। तो क्या हम लिख सकते हैं इसको साइन Inverse, इसको साइन 100 पाई को साइन 0 लिख सकते हैं, बोलो इसको साइन 100 पाई प्लस 0 लिख सकते हैं ना, ठीक है। और इसकी वैल्यू आएगी साइन Inverse साइन 0 और ये बन गया 0। अब यहाँ पे जब ये वाली वैल्यू देखा करो, ये जो वैल्यू देख रहे हो ये -π/2 से +π/2 के बीच में होगी, तभी ये दोनों कैंसिल, मतलब ये दोनों न्यूट्रलाइज हो जाएगा। इसको आपको पहले पकड़ के लाना है -π/2 से +π/2 के बीच में। ऐसा समझो कि कोई कहीं भी घूम रहा हो, कोई वैल्यू, ये नंबर कुछ कितना भी बड़ा हो, इसको पकड़ के पहले -π/2 और +π/2 के बीच में लाना है, तभी सॉल्व करना है। इसको जब पकड़ के हम प्रिंसिपल वाली जगह ले आएंगे तभी तो आंसर आएगा। देखो साइन Inverse साइन एक्स बराबर एक्स कब पॉसिबल है? जब एक्स की वैल्यू -π/2 से +π/2 के बीच में होगा। जब ये -π/2 से +π/2 के बीच में होगा तभी इसको x करना अलाउड है। मैंने कहा ना पाई वाले आंसर को प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं, और प्रिंसिपल वैल्यू में ही ये सब चीज़ें अलाउड हैं कि ये दोनों न्यूट्रलाइज हो जाए, तो ये दोनों मिलके ख़त्म हो जाएगा। ये तभी पॉसिबल है जब x की वैल्यू -π/2 से π/2 के बीच में हो, ठीक है। तो साइन Inverse का -π/2 और +π/2 से बड़ा गहरा संबंध है, इन्हीं के बीच में पकड़ के लाना होता है। तो देखो ऐसे कुछ इसका तो जीरो आंसर है, 0 -π/2 से +π/2 के बीच में होता है। अच्छा चलो मैं इसमें तुम लोगों को सिखाता हूँ न्यूमेरिकल कि कैसे सॉल्व करते हैं, और ये जो मैं तुम लोगों को बताऊंगा ये sine inverse, cos inverse, tan inverse, sec, cosec, cot, सब जितने भी Inverse हैं सब में काम आएगा जब Inverse और फिर वो ओरिजिनल फंक्शन दे दिया जाए। जैसे अब किसी ने कहा तुमसे कि साइन Inverse और साइन 7 π/3 की आप प्रिंसिपल वैल्यू बताओ, ठीक है। अच्छा अब हमें पता है प्रिंसिपल वैल्यू -π/2 से +π/2 की, जब साइन की बात हो गई तो प्रिंसिपल वैल्यू -π/2 और π/2 के बीच में ही होनी चाहिए, ठीक है। तो चलो इसको पकड़ के खींच के लाते हैं अपने पास, पहले इसकी छोटा करते हैं। तो इसको लिखेंगे साइन Inverse साइन, इसको क्या लिख सकते हैं 2 पाई माइनस π/3, देखो सही लग रहा है, इसको 2 पाई माइनस π/3 लिख सकते हैं, हाँ ठीक है, चलो अच्छी बात है। इसके बाद इसको लिख सकते हैं sine inverse sine of minus pi by 3, पता है ना साइन 2 पाई प्लस थीटा बराबर क्या होता है, साइन 2 पाई प्लस थीटा बराबर साइन थीटा होता है, आप लोगों ने पहले पढ़ रखा होगा ये फॉर्मूला। तो थीटा की जगह -π/3 है तो 2 पाई प्लस माइनस π/3, ठीक है, ये आ गया। अच्छा चलो अब ये तो -π/3 जो है, क्या ये -π/2 और +π/2 के बीच में है क्या? सोचो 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 सोचो, ये -π/2 और +π/2 के बीच में है क्या? चेक करो, क्या ये -π/2 और +π/2 के बीच में है क्या? चेक करो बच्चों, हाँ है। इसका मतलब ये हुआ इसकी जो प्रिंसिपल वैल्यू है वो ये है, ठीक है।
ग्रेट। तो आपको खींच करके आंसर -π/2 और +π/2 के बीच में लाना है, और यही है प्रिंसिपल वैल्यू पाने का बेसिक फंडा। समझ में आ रही बात? चलो अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने एक और ले रहा हूं, तुम लोग जरा करो sine inverse 2 pi by 3, sine inverse sine 2 pi by 3, ठीक है। इसकी प्रिंसिपल वैल्यू क्या होगी? तो इसकी प्रिंसिपल वैल्यू के लिए आपको, तुम कहते हो 2 पाई बाई 3, पागल हो गए हो, 2 pi by 3 minus pi by 2 से पाई बाई 2 के बीच में नहीं होता, ठीक है, बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो चलो इसको सिंपल करते हैं, साइन Inverse साइन, इसको क्या लिख सकते हैं, पाई माइनस पाई बाई 3, सही लगेगा? हाँ सही लगेगा, सही है, ठीक है ना। हाँ चलो साइन Inverse कितना आ गया, तुम यहाँ पे चाहे जो फार्मूला यूज करो उस फार्मूले का यूज करके बस इतनी गारंटी ले लो कि ये -π/2 और +π/2 के बीच में आ जाए बस। साइन की बात हो रही तो -π/2 से +π/2 के बीच में, कॉस की बात होती तो 0 से पाई के बीच में रखते हैं, ठीक। फिलहाल ये आ गया साइन -π/3, और हमें पता है नहीं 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 साइन π/3 होगा। साइन पाई माइनस थीटा कितना होता है, साइन पाई माइनस थीटा होता है साइन थीटा, बस उसका रूल का यूज करके साइन पाई बाई 3, और ये पाई बाई 3 इसका आंसर आ गया और हमने कर दिखाया, ठीक है, क्लियर। अच्छा चलो ठीक है, तो हमें क्या करना होता है, इसे पकड़ के अपने रेंज में ले आना, मतलब अपने पाई बाई -π/2 से +π/2 के बीच में लाना पड़ता है। चलो बच्चों अब ये बताओ, कॉस Inverse कॉस 15 पाई बाई 7 तुम्हें ये कहा गया और कहा जाए इसकी बेटा प्रिंसिपल वैल्यू बताओ, तो क्या करोगे इसको भी, ये 0 से पाई के बीच में है, पागल हो गए हो, ये 0 से पाई के बीच में नहीं है बच्चों, ये 0 और पाई के बाहर है, पाई से बड़ा है, इसको ठीक करना पड़ेगा। कॉस Inverse कॉस, इसको क्या लिख सकते हैं, चलो सिंपल किया जाए, क्या लिख सकते हैं, 2 pi plus pi by 7 सही रहेगा, हाँ सही रहेगा, 2 pi plus pi by 7 सही है। अच्छा चलो अब ये बताओ, cos inverse cos 2 pi plus theta, तो कॉस थीटा ही होता है, कॉस पाई बाई 7 आ गया, अरे वाह, ये 0 से पाई के बीच में आ गया, बस 0 से पाई के बीच में कट गया, काम खत्म, सही है। तो ये हो गया इसका प्रिंसिपल वैल्यू, करेक्ट। अच्छा चलो और मैं देता हूँ क्वेश्चन, अच्छा इसमें ले लेते हैं cos inverse cos 100 pi by 3 ले लेते हैं, ग्रेट। अब इसकी प्रिंसिपल वैल्यू आपको निकालनी है, कैसे निकालोगे? हमें पता है जीरो से और पाई के बीच में होना चाहिए सारा मामला इसका। और अगर तुम कह दोगे नहीं सर ये कट कुट के 100 पाई बाई 3 हो जाएगा तो गलत हो जाएगा। प्रिंसिपल में लाओ, पकड़ के प्रिंसिपल के अंदर ले आओ ना, प्रिंसिपल वैल्यू 0 से पाई कॉस Inverse अगर लिखा हुआ है, कॉस की बात हो रही है तो प्रिंसिपल वैल्यू 0 से पाई के बीच में होगा। इसको सिंपल करते हैं, कॉस Inverse कॉस ये है कितना, 33 पाई के आसपास है, 33 पाई थोड़ा ज़्यादा है, तो एक काम करते हैं इसको 32 पाई प्लस क्या लिख दें, 32 पाई प्लस पाई बाई 3 कितना आ जाएगा, चेक करो, नहीं 33 पाई, नहीं 32 पाई प्लस पाई, यार एक काम और करो तुम लोग यहाँ पे ऐसे लिखो 33 पाई प्लस पाई बाई 3, मेरे ख्याल सही है, हाँ सही लग रहा है, हाँ सही है, 99 प्लस 100, ठीक है। अच्छा कॉस Inverse कॉस इसको 32 pi plus pi plus pi by 3 लिख सकते हैं, ठीक है, अच्छी बात है। कॉस Inverse कॉस इसको हटा दो क्योंकि इवन पाई है ना, ये 2 पाई का मल्टीपल है, 2 पाई इंटू 16, 2 पाई का मतलब पूरा एक राउंड हो जाता है और उसके बाद वैल्यू फिर से वही आने लगती है। तो हमें पता है ना cos 2n pi plus theta बराबर कॉस थीटा होता है, मतलब cos 2 pi plus theta cos theta, cos 4 pi plus theta cos theta, cos 100 pi plus theta. अगर इनके लिए कोई भी इंटीजर रखोगे तो ये इवन हो जाएगा, even pi plus theta cos theta, तो इसका तो कोई फर्क नहीं पड़ा, इसको थीटा ही मान लो, cos pi plus pi by 3, अरे वाह क्या बात है, ये आ गया कॉस Inverse कॉस। अब देखो यहाँ पे ये आ रहा 4 पाई बाई 3, इसको कर लेते हैं 0 से पाई के बीच में होना चाहिए, ये तो जो है पाई प्लस पाई बाई 3 उसके आगे चला गया। अब इसको हम नीचे कैसे ले आए, तो यहाँ पे एक काम करते हैं 2 पाई कर दें, 2 pi plus pi by 3 minus pi कर लेते हैं, ठीक है, या इसको करते हैं चलो पाई 2 pi plus pi by 3 minus pi, ठीक है, ऐसा कर लेते हैं, करेक्ट। तो ये बन जाएगा कॉस Inverse कॉस, ये माइनस 2 पाई बाई 3 बन जाएगा, देखो सही है, सही है। और cos 2 pi plus something बराबर क्या होता है, cos 2 pi plus something कुछ भी लिख दो यार, वो बराबर कॉस समथिंग हो जाएगा ना ये वाला यहाँ पे, ठीक है। तो cos 2 pi plus something जो लिखा हुआ है वही, और ये समथिंग जो पाई बाई 3 माइनस पाई, अरे देखो ना ये कितना है पाई बाई 3 माइनस पाई, ठीक है। और ये जो बन रहा है बराबर cos inverse cos minus 2 pi by 3, सही है। और हमें पता है कॉस Inverse कॉस, इसको 2 पाई बाई 3 भी लिख सकते हैं। कैसे 2 पाई बाई 3 लिख दिया, तुम लोग को याद है कॉस माइनस थीटा बराबर कॉस प्लस थीटा आपने पढ़ा है कभी, कॉस माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा, ये आपको पता है फार्मूला, कॉस के अंदर माइनस का कोई महत्व नहीं है, तो आपने फटाफट माइनस हटा दिया कॉस 2 पाई 3। अब देखो ये जो सबसे सिंपल कर पाए ये क्या 0 से पाई के बीच में है? अगर 0 से पाई के बीच में है तो ठीक है, और अगर नहीं है तो फिर भी कुछ हम फार्मूला लगा के इसको छोटा करने की कोशिश करेंगे, सिंपल करने की कोशिश करेंगे। तो चूंकि हमें पता है ये 0 से पाई के बीच में, इसलिए इसको 2 पाई बाई 3 कर दीजिए, हो गया, यही इसका प्रिंसिपल वैल्यू हुआ।
तो यहाँ पे 100 पाई बाई 3 लिखा हुआ था और इसका जो प्रिंसिपल वैल्यू है वो 2 पाई बाई 3 के बराबर है। तो कुल मिलाकर के देखो 100 पाई बाई 3 लिखा था तो हमने आइडिया लगाया 33 पाई के आसपास, 33 पाई प्लस पाई बाई 3 लिख दिया, 33 पाई को 32 पाई प्लस पाई कर दिया ताकि 32 पाई हट जाए और उसके बाद जो बचेगा उसको देखेंगे, तो पाई प्लस पाई बाई 3। अब यहाँ पे 2 पाई को हटाने के लिए देखो pi plus pi by 3 pi के ऊपर चला जा रहा है, तो एक काम करते हैं यहाँ पे 2 पाई माइनस पाई, अरे ये दोनों मिलकर पाई ही बन जा रहा है, तो यहाँ पे 2 पाई इसलिए करते हैं ताकि 2 पाई हटाया जा सके, तो जो बचेगा अंत में सबसे सिंपल करके देखते हैं, तो ये बन गया। अब इसके बाद आया पाई बाई 3 माइनस पाई, ये आ गया माइनस 2 पाई बाई 3, ठीक है। कॉस के अंदर माइनस का कोई महत्व नहीं है तो कॉस 2 पाई बाई 3, ठीक है। तो इस तरह से अब इसको हमने लिख दिया कॉस 2 पाई बाई 3, और यहाँ पे चूंकि ये 0 से पाई के बीच में है इसलिए इसकी जो प्रिंसिपल वैल्यू है वो 2 पाई बाई 3, ठीक है। तो कॉस Inverse कॉस एक्स बराबर एक्स कब होता है, जब एक्स की वैल्यू प्रिंसिपल वैल्यू में हो, मतलब 0 से पाई के बीच में हो कॉस के लिए, ठीक है। और साइन Inverse साइन एक्स बराबर एक्स कब होता है, जब एक्स की वैल्यू माइनस पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2 के बीच में हो, ठीक है। तो वहां पे साइन Inverse साइन एक्स बराबर एक्स हो जाता है क्योंकि एक्स की वैल्यू माइनस पाई बाई 2 से प्लस पाई बाई 2 के बीच में है, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा हम लोग सॉल्व करते हैं प्रिंसिपल वैल्यूज़ को, ठीक है। तो अभी इसके बाद और भी बहुत चीज़ें आने वाली हैं, वो मैं तुम लोगों को नेक्स्ट क्लास में तुम लोगों को समझाऊंगा। अभी फ़िलहाल आज के लिए सिर्फ इतना ही, और इसी को अच्छे से रिवाइज करते रहिए, फिर नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे की चीज़ लेके मिलेंगे, ठीक है। तब तक के लिए चलो बाय बाय।